नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UTTRAPATH CLASSES में। दोस्तों आज क्लास youth कंपटीशन का बुक है ये और क्लास VPO UPSSSC के लिए। और चलते हैं दोस्तों, आज शुरुआत करते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी। इससे पहले कई एक क्लासें हो चुकी हैं, अगर अभी तक नहीं देखी तो ज़रूर देख लें। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश विशिष्ट ज्ञान और इतिहास। तो उत्तर प्रदेश जनसंख्या के आधार पर भारत का सबसे बड़ा, क्षेत्रफल के आधार पर चौथा सबसे बड़ा राज्य है। भारत में ब्रिटिश राज्य के समय अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस में उत्तर प्रदेश का गठन संयुक्त प्रांत के नाम से किया गया था और आगे चलकर 24 जनवरी 1950 को इसका नाम संयुक्त प्रांत से बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया था। वर्ष अठारह सौ अट्ठावन तक इसकी राजधानी आगरा, अठारह सौ अट्ठावन से 1921 तक इलाहाबाद वर्तमान प्रयागराज रही तथा 1921 में लखनऊ को उत्तर प्रदेश की राजधानी बनाया गया। दोस्तों अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। क्लास के बाद मुझे कमेंट्स करके बताएं कि क्लास कैसी लगी। वर्ष 1921 में उत्तर प्रदेश में विधानसभा का गठन किया गया और तथा विधानसभा विधान परिषद का गठन किया गया। विधानसभा का पहली बार गठन उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था। विधान परिषद के प्रथम सभापति श्री चंद्रभान थे एवं विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन जी थे। 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश का विभाजन किया गया और 13 जिलों को पृथक करके एक अलग राज्य उत्तरांचल यानी उत्तराखंड 2007 में बदलकर उत्तराखंड कर दिया गया था। उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय प्रयागराज में और खंडपीठ लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश राज्य प्रतीक, तो उत्तर प्रदेश का राज्य चिन्ह जो है एक वृत्त में दो मछलियाँ तथा एक तीर है, धनुष राजकीय चिन्ह है और 1938 में स्वीकृत किया गया था। उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है तो वो है अशोक। राजकीय पुष्प है पलास यानी टेसू और राजकीय पशु बारहसिंगा है। राजकीय पक्षी सारस या कांच है। राजकीय भाषा हिंदी उन्नीस सौ सैंतालीस से है। द्वितीय राजभाषा उर्दू उन्नीस सौ नवासी से है। राजकीय खेल हॉकी है। उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण तथ्य उनके बारे में जानेंगे, जैसे प्रथम मुख्यमंत्री गोविंद वल्लभ पंत थे। पहली महिला मुख्यमंत्री के तौर पर सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनी थी और पहली महिला राज्यपाल के तौर पर सरोजिनी नायडू ने उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनचास तक राज्यपाल का पद पर कार्य किया था।
प्रदेश में सर्वाधिक बार जो मुख्यमंत्री मायावती चार बार बनी हैं और सर्वाधिक बार विधानसभा अध्यक्ष आत्माराम गोविंद खेर व केसरीनाथ त्रिपाठी तीन तीन बार बने हैं। उत्तर प्रदेश राज्य में राष्ट्रपति शासन पहली बार 25 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ से 25 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक लगाया गया था। मंडल एवं जिले जो संबंधित हैं तो उनसे वाराणसी, वाराणसी से जो संबंधित जिले हैं वाराणसी, जौनपुर और गाजीपुर व चंदौली हैं। प्रयागराज में प्रयागराज, प्रतापगढ़, फतेहपुर और कौशाम्बी। चित्रकूट धाम, चित्रकूट का मुख्यालय है, इसका बांदा है, बांदा, चित्रकूट, हमीरपुर और महोबा है। देवापाटन, देवापाटन का जो जिला संबंध रखता है गोंडा, बहराइच, बलरामपुर और श्रावस्ती है। बरेली में बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर और पीलीभीत है। अयोध्या में अयोध्या, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अमेठी और अम्बेडकर नगर है। मुरादाबाद में मुरादाबाद, बिजनौर, रामपुर, अमरोहा, संभल। मिर्जापुर में मिर्जापुर, सोनभद्र, भदोही और आजमगढ़ में आजमगढ़, मऊ, बलिया, ये तीन हैं। बस्ती में बस्ती, सिद्धार्थनगर एवं संत कबीर नगर हैं। सहारनपुर, सहारनपुर में सहारनपुर में सहारनपुर है, मुजफ्फरनगर, शामली ये है। झांसी में झांसी में झांसी, ललितपुर और जालौन है। लखनऊ, लखनऊ में लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई और लखीमपुर खीरी हैं। कानपुर में कानपुर नगर है और कानपुर देहात है, इटावा, फर्रुखाबाद, कन्नौज व औरैया है। मेरठ में मेरठ, गाजियाबाद, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर और बागपत और हापुड़ भी है। आगरा में आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद और मैनपुरी है। गोरखपुर में गोरखपुर, देवरिया, कुशीनगर, महाराजगंज है। अलीगढ़ में अलीगढ़, कासगंज, हाथरस, एटा, ये चार हैं। उत्तर प्रदेश दिवस के तिथि को मनाया जाता है तो पहला है छब्बीस चौबीस जनवरी, यानी उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐतिहासिक स्मारक से जुड़वा मछली का राज्य चिन्ह अंगीकार किया है? तो रूमी दरवाजा से। उत्तर प्रदेश का राजकीय राजकीय राज्य पक्षी तो वो सारस। उत्तर प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था? एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस में आया था। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु बारहसिंगा है। कब राष्ट्र कब संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश किया गया? तो ये है चौबीस जनवरी 1950 को। आगरा और अवध के संयुक्त प्रांत, जिन्हें अब उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है, ने वर्ष 1921 में अपनी राजधानी को लखनऊ से स्थानांतरित किया था, वो है इलाहाबाद। उत्तर प्रदेश लखनऊ में स्थानांतरित किया हुआ है इलाहाबाद। उत्तर प्रदेश में किस शहर को पूर्व का ग्रास के नाम से जाना जाता है? वह है कन्नौज। उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल कौन सा है? वो है पलाश।
उत्तर प्रदेश का संक्षिप्त इतिहास। तो उत्तर प्रदेश का इतिहास जो है ज्ञात जो होता है वो लगभग चार हज़ार वर्ष पुराना है, जब आर्यों का भारत में प्रवेश हुआ था। आर्यों का विस्तार सिंधु नदी और सतलुज के मैदानी भागों से यमुना और गंगा के मैदानी क्षेत्र की ओर हुआ है। संसार के प्राचीनतम शहरों में एक माने जाने वाला वाराणसी शहर उत्तर प्रदेश में स्थित है। प्राचीन काल में यह मध्य देश के नाम से विख्यात था तथा वैदिक काल में इसे वराह ऋषि वराह ऋषि देश के नाम से जाना जाता है। इस काल में उत्तर प्रदेश ऋषि मुनियों जैसे भारद्वाज, वशिष्ठ, विश्वामित्र, वाल्मीकि और याग याज्ञवल्क्य आदि की कर्मभूमि रही है। मुस्लिम काल इस क्षेत्र में एक हज़ार से एक हज़ार तीस तक मुसलमानों का आगमन का आगमन हो चुका था। इसके पश्चात लगभग 650 वर्षों तक अधिकांश भारत की तरह उत्तर प्रदेश पर भी पहले दिल्ली सल्तनत और फिर मुगल वंश का शासन रहा है। पंद्रह सौ छः में सिकंदर लोधी ने अपनी राजधानी दिल्ली में बदलकर आगरा को आगरा को बनाया था, जो कि सोलह सौ अड़तीस में शाहजहां द्वारा फिर से दिल्ली स्थानांतरित करने का करने तक मुगल शासन की राजधानी रही थी। मुगल काल के दौरान अकबर ने आगरा आगरा के निकट पंद्रह सौ उनहत्तर में फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया, जो कि पंद्रह सौ इकहत्तर से पंद्रह सौ पचास तक मुगल काल की राजधानी भी रही है। ब्रिटिश काल ब्रिटिश काल जो हुआ था ये अट्ठारह सौ छप्पन में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अवध पर पूर्ण रूप से अधिकार स्थापित कर लिया था। इसे अट्ठारह सौ सत्तावन ईसा में पश्चिमोत्तर प्रांत में मिला लिया गया। इसके पश्चात इसका नाम उत्तर पश्चिमी प्रांत आगरा एवं अवध कर दिया गया था। 1902 में इसका नाम बदलकर आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत कर दिया गया। उन्नीस सौ सैंतीस में इसका गठन संयुक्त प्रांत के नाम से किया गया था और 24 जनवरी 1950 को इसका नाम संयुक्त प्रांत से बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया। स्वतंत्रता संग्राम में योगदान योगदान जो था वो किसका था? स्वतंत्रता संग्राम में योगदान तो सन सन अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत उत्तर प्रदेश से हुई थी। ये विद्रोह 10 मई अठारह सौ सत्तावन में मेरठ से शुरू हुआ था और झांसी, कालपी, कानपुर, लखनऊ, बिठूर, अवध, वाराणसी, बलिया एवं आजमगढ़ स्थानों में फैल गया था। इसके अतिरिक्त असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन जैसे आंदोलन ने में भी प्रदेश का सहयोग देखने को मिला था। 1925 में लखनऊ के निकट काकोरी षड्यंत्र को अंजाम दिया गया था। उत्तर प्रदेश ने ही भारत को सर्वाधिक आठ प्रधानमंत्री दिए हैं, जिनमें जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, चौधरी चरण सिंह, बीपी सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी आदि प्रमुख हैं।
विभाजन तो 1990 के दशक में वर्तमान उत्तराखंड के क्षेत्र में अपेक्षाकृत कम विकास को लेकर स्थानीय लोगों के द्वारा अलग राज्य की मांग को लेकर व्यापक आंदोलन छेड़ छेड़ा गया। अत्यंत अन्यथा 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से पृथक करके एक नए राज्य उत्तराखंड का गठन किया गया था। प्रयाग में विश्व प्रसिद्ध कुंभ मेला इसके वैभव एवं सांस्कृतिक उच्चता का परिचायक है। पाषाण काल तो उत्तर प्रदेश के मेरठ तथा सहारनपुर जिले से ताम्रपाषाणिक संस्कृति के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। उत्तर प्रदेश में पूरा पाषाणकालीन सभ्यता के साक्ष्य सोनभद्र के सिंगरौली घाटी, प्रयागराज की बेलन घाटी तथा चकिया चंदौली नामक पुरास्थलों से प्राप्त हुए हैं। बेलन घाटी के लोहंदा नाला के क्षेत्र से पाषाण उपकरणों के साथ साथ एक अस्थि निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा भी प्राप्त हुई है। पुरापाषाणकालीन सभ्यता के लोग सभी उपकरण क्वार्ट्जाइट पत्थरों से निर्मित हैं। उत्तर प्रदेश में मध्य पाषाणकालीन संस्कृति के साक्ष्य प्रमुख रूप से प्रतापगढ़ के सराय नाहर राय तथा महदहा नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। सराय नाहर राय में उत्खनन कार्य प्रोफेसर जी आर शर्मा द्वारा किया गया था। सराय नाहर से चौदह शवाधान मिले हैं, जिनमें मृतक का सिर और पश्चिम दिशा की तरफ यहाँ से आठ गर्त चूल्हे भी प्राप्त हुए हैं। प्रतापगढ़ के एक अन्य स्थल मैदहा से गर्तावास साक्ष्य के साथ साथ हड्डियों की अनेक कलात्मक वस्तुएं, मृग सृग के छल्लों की माला और हड्डियों के आभूषण मिले हैं, यानी आभूषण मिले हैं। मादहा से बारहसिंगा, भैंस, हाथी, गैंडा, सुअर, कछुए और पत्तियों के भी अवशेष मिले हैं। प्रतापगढ़ की दमदमापुरा स्थल से हड्डी एवं सींग के उपकरण व आभूषण, गर्त चूल्हे तथा इकतालीस शवाधान मिले हैं। प्रदेश में नवपाषाणकालीन सभ्यता के साक्ष्य मिर्जापुर, सोनभद्र, बुंदेलखंड, सराय नाहर राय और प्रतापगढ़ से मिले हैं। नवीनतम खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित लहुरादेव लहू लहुरादेव है, जहां से 9000 ईसा पूर्व से 8000 ईसा पूर्व के मध्य चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। इसको पूर्व कोल्डिवा प्रयागराज चावल के प्राचीनतम साक्ष्य वाला स्थल माना जाता है। प्रदेश में हड़प्पाकालीन साक्ष्य आलमगीरपुर, होकास, मांडी गांव आदि से प्राप्त हुआ है। आलमगीरपुर हड़प्पा सभ्यता के पूर्वी विस्तार को प्रकट करता है। यहाँ से कपास उगाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। प्राचीन काल की अगर बात करें, प्राचीन काल में गंगा के मैदान में स्थित उत्तर प्रदेश का क्षेत्र मध्य देश कहलाता था। उत्तर वैदिक संस्कृति का मुख्य केंद्र मध्य देश था। महाजनपद महाजनपद में सोलह महाजनपद में से आठ महाजनपद कुरु, काशी, पांचाल, कौशल, मल्ल, चेंदी, वत्स और सूरसेन आधुनिक उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश के महाजनपद तो ये पांचाल है। पांचाल महाजनपद राजधानी अहिछंद है। इसमें बरेली, बदायूं और फर्रुखाबाद आप देख सकते हैं मैप के आधार पर है, इसमें है। और कौशल महाजनपद में राजधानी श्रावस्ती है। श्रावस्ती में बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, अयोध्या और अकबरपुर इत्यादि हैं। मल्ल महाजनपद इसकी राजधानी कुशीनगर है। कुशीनगर में कुशीनगर देवरिया है। और काशी काशी महाजनपद में इसकी राजधानी वाराणसी है। इसमें प्रयागराज, वाराणसी, मिर्जापुर, चंदौली, ये कौन सा है ये देख लेना आप लोग। और ऐसे ही वत्स राजधानी कौशाम्बी, इसमें कौशाम्बी में चित्रकूट, हम्म, इसमें कौशाम्बी में ये प्रयागराज और कौशाम्बी है। और चेंदी में चेंदी में सुक्तमती इसकी राजधानी है। ललितपुर, झांसी, महोबा, बांदा, चित्रकूट इत्यादि हैं। और सूरसेन में मथुरा, और मथुरा ही इसकी राजधानी थी। उधर कुरु कुरु इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ, बागपत, मेरठ और गाजियाबाद और ऐसे ही। तो चलिए महाजनपद राजधानी और वर्तमान स्थिति के बारे में जानेंगे। काशी काशी जो था इसकी राजधानी वाराणसी, वाराणसी के आसपास। और कौशल कौशल इसकी राजधानी श्रावस्ती व साकेत जिसे कहते हैं अयोध्या, और वर्तमान स्थिति अवध है। कुरु इंद्रप्रस्थ इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ और वर्तमान स्थिति मेरठ, दिल्ली, थानेश्वर के आसपास। वत्स जो है कौशाम्बी इसकी राजधानी है। प्रयागराज के आसपास का क्षेत्र है। सूरसेन इसकी राजधानी मथुरा है और मथुरा के आसपास का क्षेत्र है। मल्ल इसकी राजधानी कुशीनगर है और वर्तमान स्थिति देवरिया कुशीनगर के आसपास का क्षेत्र है। चेंदी महाजनपद सूक्तमती और सोतिथिवती और वर्तमान स्थिति बुंदेलखंड के आसपास का क्षेत्र। पांचाल, पांचाल की राजधानी अछंद है और जैसे रामनगर एवं कपिल फर्रुखाबाद कहा जाता है। इसकी जो वर्तमान स्थिति बरेली बदायूं फर्रुखाबाद का क्षेत्र है। शतपथ ब्राह्मण, तो शतपथ ब्राह्मण में कौशल अवध का उल्लेख हुआ है। ये महाजनपद अवध क्षेत्र में स्थित है, जिसमें उत्तरी कौशल की राजधानी श्रावस्ती, दक्षिणी कौशल की राजधानी कुशावती थी। जैन एवं बौद्ध धर्म, तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व के दो नए धर्मों जैसे जैन बुद्ध का उदय हुआ। इन दोनों धर्मों का उत्तर प्रदेश में व्यापक प्रभाव पड़ा था। गौतम बुद्ध का अधिकांश संन्यासी जीवन उत्तर प्रदेश में ही व्यतीत हुआ। इसी कारण उत्तर प्रदेश को बौद्ध धर्म का पालन, ये पालना कहा जाता है। प्रमुख जैन तीर्थंकर जिनका जन्म स्थान उत्तर प्रदेश में है, जैन जैन धर्म के तीर्थं तीर्थंकर ऋषभदेव हैं, अजितनाथ हैं, अनंतनाथ हैं, पार्श्वनाथ हैं, चार लोग हैं इनका जन्म स्थान। तो ऋषभदेव का जो जन्म हुआ था अयोध्या में, अजीत का भी और अनंतनाथ का भी और पार्श्वनाथ का भी वाराणसी में हुआ था। ज्ञान प्राप्ति के बाद महात्मा बुद्ध ने सर्वप्रथम सारनाथ ऋषि पत्तनम पत्तन में अपना पहला उपदेश दिया और इस घटना को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। महात्मा बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कौशल राज्य की राजधानी श्रावस्ती में दिए हैं। सर्वाधिक जो उपदेश दिए हैं श्रावस्ती में दिए हैं। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनारा कुशीनगर में महात्मा बुद्ध की मृत्यु हो गई। इसी घटना को महापरिनिर्वाण कहा गया है। सोहगौरा सोहगौरा ताम्रलेख तो लखनऊ गोरखपुर जनपद में स्थित था। यह अभिलेख मौर्यकालीन है, जिससे पता चलता है कि मौर्य काल में अकाल की स्थिति में जनता को अनाज का वितरण किया जाता था। प्रयाग के अशोक स्तंभ पर हरिसेन द्वारा रचित समुद्रगुप्त का प्रशस्ति लेख उत्कीर्ण है। सारनाथ का स्तंभ लेख जिसका निर्माण मौर्य सम्राट अशोक ने करवाया था और शीर्ष पर बने सिंहों की आकृति को ही भारत सरकार ने अपना राजकीय चिन्ह बनाया है। अशोक निर्मित अहरोरा अभिलेख राज्य के मिर्जापुर जिले में है। उत्तर वैदिक युग से संबंध स्थल अतरंजी खेड़ा, जो कासगंज से गैरिक मृतभांड तथा कृष्ण लोहित मृतभांड संस्कृतियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं।
पढ़ते हैं अतरंजी खेड़ा से शुंग कुषाण तथा गुप्त काल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। कुषाण शासक कनिष्क की दूसरी राजधानी मथुरा थी। राज्य के ललितपुर जिले में देवगढ़ नामक स्थल से गुप्तकालीन मंदिरों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। यहाँ के गुप्तकालीन मंदिरों में दशावतार मंदिर उल्लेखनीय है। सारनाथ में ही धमेक स्तूप है, जिसे अशोक ने दो सौ उनचास ईसा पूर्व में इसी स्थान पर बनाने का आदेश दिया था। यह पाँच सौ ईसा पूर्व में बनकर तैयार हुआ था। प्राचीन काल में कन्नौज कान्यबुज कान्यकुब्ज के नाम से प्रसिद्ध था। हर्ष ने थानेश्वर की जगह कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया था। कन्नौज पर सर्वाधिक समय तक गुर्जर प्रतिहारों ने शासन किया था। हर्षवर्धन का छह सौ अट्ठाईस ईसा तक ताम्र दान पत्र लेख शाहजहांपुर जिले के बांसखेड़ा बांसखेड़ा से प्राप्त हुआ, जिसमें हर्ष की वंशावली, प्रशासनिक संरचना एवं सैनिक अभियानों का उल्लेख है। बात करते मध्यकाल तो 831 ईस्वी में महोबा में नन्नुक ने चंदेल वंश की वंश की स्थापना की थी। चंदेलों का राज्य जो था जेजक जेजाक भक्ति के नाम से चर्चित था। इसकी राजधानी महोबा थी। चंदेल राजाओं के स्थापत्य के नमूने आज भी खजुराहो में विद्यमान हैं। तुगलक वंश के शासक फिरोज शाह तुगलक ने प्रदेश में दो नए नगरों फिरोजाबाद एवं जौनपुर का निर्माण करवाया था। जौनपुर का निर्माण फिरोजा फिरोज शाह तुगलक की द्वारा अपने भाई एवं सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक जौना खां की स्मृति में करवाया गया था। जौनपुर में अटाला मस्जिद का निर्माण अब्राहिम शाह सरकी द्वारा कराया गया था। सल्तनत काल एवं मुगल काल में कड़ा प्रयागराज के निकट महत्वपूर्ण इकता सूबा था। सिकंदर लोदी ने पंद्रह सौ चार में आगरा शहर की स्थापना की तथा इसी इसे अपनी राजधानी बना बनाया था। सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया एवं इतिहासकार अब्दुल कादिर बदायूनी का संबंध बदायूं से है, से ही था और इतिहासकार जियाउद्दीन बरनी बुलंदशहर जिले में स्थित वरन का निवासी था। नूर जहां ने आगरा में अपने पिता इतमादुद्दौला का मकबरा बनवाया था। बादशाह अकबर ने प्रयाग प्रयाग की पुनर्स्थापना कर इसे इलाहाबाद नाम दिया था। सलीम जहांगीर का जन्म फतेहपुर सीकरी में हुआ था। 1613 में ओरछा शासक वीर सिंह बुंदेला ने झांसी की स्थापना की थी। उत्तर मध्यकाल तो सत्रह सौ चौंसठ में हुए बक्सर के युद्ध में बंगाल के नवाब मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह आलम द्वितीय की सेनाओं ने सम्मिलित रूप से अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध किया, परंतु पराजित हुई और सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि बक्सर युद्ध के उपरांत अंग्रेजों एवं मुगल बादशाहों के मध्य हुई थी। शुजाउद्दौला ने सत्रह सौ तिहत्तर में वारन हेस्टिंग के नाम वारन हेस्टिंग के साथ बनारस की संधि की थी। अवध के नवाब आसफुद्दौला ने अपनी राजधानी फैजाबाद अयोध्या से लखनऊ में स्थापित की। आसफुद्दौला ने अंग्रेजों से फैजाबाद की संधि सत्रह सौ पचहत्तर ईसा में बनारस का क्षेत्र अंग्रेजों को सौंप दिया था। आसफुद्दौला ने सत्रह सौ चौरासी में मुहर्रम मनाने के लिए लखनऊ में इमामबाड़ा का निर्माण करवाया था। आसफुद्दौला ने सत्रह सौ चौरासी में लखनऊ में रूमी दरवाजा का निर्माण करवाया था। वाजिद अली शाह अवध का अंतिम नवाब था। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह है उत्तर प्रदेश। तो दस मई अठारह सौ सत्तावन को भारत के प्रथम स्वतंत्रता संघर्ष की स्वतंत्रता संघर्ष की शुरुआत मेरठ से हुई। इस आंदोलन का तात्कालिक कारण कारतूसों में है और सुअर एवं गाय की चर्बी होना था। स्थान और भारतीय सेनापति उत्तर ब्रिटिश सेनापति। तो कानपुर में जो थे भारतीय सेनापति नाना साहब तात्या टोपे थे, ब्रिटिश सेनापति कैम्पबेल थे। लखनऊ में हजरत बेगम हजरत महल और ब्रिटिश सेनापति कैम्पबेल थे और झांसी में रानी लक्ष्मीबाई सेनापति और ब्रिटिश सेनापति ह्यूरोज थे। और इलाहाबाद में जैसे प्रयागराज, तो उसमें भारतीय सेनापति लियाकत अली और ब्रिटिश सेनापति कर्नल नील। फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला भारतीय सेनापति और ब्रिटिश सेनापति कर्नल नील। बरेली में खान बहादुर खान और ब्रिटिश सेनापति में कैम्पबेल था। अठारह सौ अट्ठावन ईसा में इस विद्रोह से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र अवध और बुंदेलखंड थे। तात्या टोपे का वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था। तात्या टोपे ने अपनी गनीमी काबा रणनीति, छापामार रणनीति से अंग्रेजों को भयभीत कर दिया। बाद में इन्हें फांसी दे दी गई थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने के बाद एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन ईसा को इलाहाबाद में लॉर्ड कैनिंग ने महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़कर सुनाया था। प्रदेश में स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य तो पढ़ते हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती ने अठारह सौ तिरसठ में सनातन धर्म का प्रचार करने के लिए आगरा में पाखंड खंडनी पताका फहराए। और वर्ष 1875 में सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की, जो वर्तमान में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के नाम से प्रसिद्ध है। एनी बेसेंट ने अठारह सौ अट्ठावन, अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में बनारस बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की, जिसे वर्ष 1916 में महामना मदन मोहन मालवीय जी द्वारा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बनाया गया था। प्रदेश में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन तो वर्ष अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में अधिवेशन हुआ था, जिसे प्रयागराज कहा जाता। अध्यक्ष जो स्थान था जॉर्ज यूले और विशेष कांग्रेस का संविधान तय किया गया था। अठारह सौ बानवे में इलाहाबाद प्रयागराज में अधिवेशन हुआ था। व्योमेश चंद्र बनर्जी अध्यक्ष था इसका। विशेष इंग्लैंड में प्रस्तावित था और अठारह सौ निन्यानवे ये अधिवेशन लखनऊ में हुआ था और इसके जो अध्यक्ष रमेश चंद्र दत्त था और इसकी जो विशेष तथ्य इसके बारे में ज्ञात नहीं है। 1905 में बनारस में वाराणसी में वाराणसी में हुआ था और इसके गोपाल कृष्ण गोखले इसके अध्यक्ष थे। गोखले की विपक्ष के नेता की उपाधि दी गई थी। गोखले को विपक्ष के नेता की उपाधि दी गई थी। 1910 में इलाहाबाद प्रयागराज में हुआ था। सर विलियम्स वेंडरवन वेंडरवन इसके अध्यक्ष थे। इसमें कुछ ज्ञात नहीं क्या विशेष थे। तो 1916 लखनऊ में ये हुई थी। अंबिका चरण मजुमदार इसके अध्यक्ष थे और कांग्रेस लीग समझौता हुआ था। 1925 इसके जो हुआ था कानपुर में सरोजिनी नायडू इसके अध्यक्ष थी। 1936 में हुआ कान लखनऊ में जो जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे और 1946 मेरठ में हुआ था। आचार्य जे बी कृपलानी इसकी अध्यक्ष थी। तो थे जून 1920 में इलाहाबाद में गांधी जी की अध्यक्षता में खिलाफत कमेटी की बैठक हुई थी। अब पॉइंट पढ़ते हैं। एक अगस्त 1920 से प्रारंभ हुआ असहयोग आंदोलन 5 फरवरी 1920 को गोरखपुर जिले के चौरी चौरा स्थान पर हुए घटना के कारण स्थगित कर दिया गया। इस घटना में एक थानेदार सहित तेईस सिपाहियों की मृत्यु हो गई थी। सत्रह अक्टूबर 1920 को बाबा रामचंद्र ने प्रतापगढ़ में अवध किसान सभा का गठन किया था। उत्तर प्रदेश में द्वितीय किसान आंदोलन का नेतृत्व पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। वर्ष 1924 में चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा कानपुर में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन एच की स्थापना की गई थी। 9 अगस्त 1925 को क्रांतिकारियों ने आठ down Saharanpur Lucknow passenger train को काकोरी स्थान नामक स्थान पर लूट लिया था। क्रांतिकारी इसमें राम प्रसाद बिस्मिल। वह स्थान जहां फांसी दी गई वह था गोरखपुर। अशफाक उल्ला खां फैजाबाद में, जिसे अयोध्या का। राजेंद्र लाहिड़ी गोंडा में और रोशन सिंह नैनी प्रयागराज में। सत्ताईस फरवरी 1931 को रामचंद्र चंद्रशेखर आजाद, जिसे कहते हैं चंद्रशेखर आजाद, इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में पुलिस से मुकाबला करते हुए स्वयं को गोली मारकर वीर गति को प्राप्त हो गए थे। 1924 में संयुक्त प्रांत वर्तमान उत्तर प्रदेश के किस शहर में संपूर्ण भारत के क्रांतिकारियों की बैठक बुलाई गई थी? वह था कानपुर। चंद्रावर के युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में राजा जयचंद मोहम्मद गौरी से पराजित हुआ और चंद्रावर की वर्तमान में भौगोलिक स्थिति उत्तर प्रदेश के इटावा जनपद में यमुना नदी के तट पर है। कौन सा ये क्रांतिकारी काकोरी ट्रेन कांड से संबंधित नहीं है? वह था खुदीराम बोस। जौनपुर के सरकी वंश का अंतिम शासक कौन था? हुसैन शाह। हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी भारत के किस राज्य में स्थित है? वह था उत्तर प्रदेश। और कन्नौज पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? वह था राज्यपाल। किस वर्ष किस वर्ष प्रयागराज उत्तर प्रदेश के किले पर अंग्रेजों का अधिकार सत्रह सौ सत्तानवे ईसा में स्थापित हुआ था? किस नगर को महोदय श्री के नाम से जाना जाता? वह था कन्नौज। तो चलते हैं आगे, देखते हैं अब पॉइंट बाई पॉइंट पढ़ते चलेंगे। काकोरी काकोरी षड्यंत्र केस में प्रधान आरोपी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को उत्तर प्रदेश के किस शहर में फांसी दी गई थी? वह था गोरखपुर। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना हुई थी लखनऊ 1936 ईस्वी में। अवध राज्य का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ था अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। महापरिनिर्वाण मंदिर अवस्थित है ये कुशीनगर में। अमीर खुसरो किस स्थान से संबंधित है? पटियाली। रूमी दरवाजा उत्तर प्रदेश शहर में स्थित है लखनऊ। भव्य जैन स्तूप के अवशेष को कंकाली टीला के पास खोदकर निकाला गया जो कि स्थित है मथुरा में। और उत्तर प्रदेश के बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था और अपने कार्य विधि की नींव रखी, वह था सारनाथ। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर के नेता कौन थे? नाना साहब थे। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर के नेता कौन थे? नाना साहब। किसे शेरे बलिया के नाम से जाना जाता है? चित्तू पांडे। अवध राज्य जिसे अवध भी कहा जाता है पर 1722 और अठारह सौ छप्पन तक मुस्लिम शासकों का शासन था। अवध पर शासन करते समय शासकों ने कौन सी उपाधि अपनाई? वह थी नवाब।
वाल्मीकि का आश्रम ब्रह्मव्रत में था जो में है, बिठूर में है। छठी छठी सदी बीसी के दौरान उत्तर प्रदेश के किन क्षेत्रों को चेंदी कहा जाता था? बुंदेलखंड। छठी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान मथुरा के आसपास का क्षेत्र को कहा जाता वह था सूरसेन। गुप्त काल में टेराकोटा, पक्की मिट्टी, ईंटों से बना भीतर गांव मंदिर उत्तर प्रदेश में स्थित है, वह था कानपुर में स्थित है। कला और संस्कृति तो वास्तुकला, स्थापत्य कला तो राज्य में स्थापित मुगल कालीन स्थापत्य, प्रमुख स्थापत्य स्थिति और निर्माता। जामा मस्जिद ये संभल में है, बाबर इसके निर्माता है। आगरा का किला आगरा में है, अकबर ने फरमाइश का निर्माता है। और इलाहाबाद का किला प्रयागराज में अकबर के द्वारा। शेख शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में है और निर्माता इसका अकबर है। बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी अकबर निर्माता। पंच महल फतेहपुर सीकरी अकबर निर्माता। खास महल फतेहपुर सीकरी अकबर। जोधाबाई महल फतेहपुर सीकरी अकबर। बीरबल महल फतेहपुर सीकरी अकबर। जहांगीर महल आगरा में ये अकबर। जहांगीर आगरा में और ये अकबर के द्वारा। इत्मादौला का मकबरा आगरा में है नूरजहाँ के द्वारा। अकबर का मकबरा सिकंदरा में है, ये जहांगीर के द्वारा। न्याय की जंजीर आगरा और ये बनवाया है, ये निर्माता जहांगीर हैं। ताजमहल आगरा में और निर्माता शाहजहाँ। मोती महल, मोती मस्जिद, तो मोती मस्जिद ये आगरा में है और शाहजहाँ इसके निर्माता। गुप्तकालीन अभिलेख, शिलालेख, स्तंभलेख, तो अभिलेख स्थिति और विशेषता। वलसड़ अभिलेख जो है ये एटा इसकी स्थिति है। विशेषता कुमार गुप्त के काल की घटनाओं को बताती है। गढ़वा ये स्थिति प्रयागराज में है। यहाँ से चंद्रगुप्त सेकंड और कुमार गुप्त के दो तथा स्कंदगुप्त का अंतिम अभिलेख प्राप्त हुआ है। कमरदंडा अभिलेख ये फैजाबाद में, अयोध्या में शिव की प्रतिमा के अधोभाग में उत्कीर्ण। मनकुंवर अभिलेख तो प्रयागराज में कुमार गुप्त से संबंधित है। नवाब सिराजुद्दौला की बेगम का प्रसिद्ध मकबरा बहु बेगम का मकबरा किस स्थान पर अवस्थित है? ये फैजाबाद में है। गुप्तकालीन मंदिर में कौन सा उत्तर प्रदेश में अवस्थित है? देवगढ़ का दशावतार मंदिर।
विख्यात विख्यात भारत माता मंदिर स्थित है, वाराणसी में है। और वाराणसी के विश्वनाथ मंदिर का निर्माण द्वारा किया गया था वह रानी अहिल्याबाई। प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती की दरगाह उत्तर प्रदेश में स्थित है, फतेहपुर सीकरी में। आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण द्वारा करवाया वह था शाहजहां। काशी विश्वनाथ मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? वो है वाराणसी में। त्योहार और सामाजिक रीति रिवाज, तो महाशिवरात्रि। महाशिवरात्रि भगवान शिव के प्रिय नगरी काशी में शिवरात्रि बड़े धूमधाम से मनाई जाती है। इस दिन श्रद्धालु और भक्त मिलकर शिव जी की पूजा एवं आराधना करते हैं और जगह जगह पर उत्सव होता है। नवरात्रि दुर्गा उत्सव है ये। माँ लक्ष्मी, दुर्गा और सरस्वती की पूजा अर्चना की जाती है। उत्तर प्रदेश में इस त्यौहार को बड़े उत्सव से मनाया जाता है। लोग घर में तीनों देवियों की मूर्ति लाते हैं और पूरे दस दिन इनकी पूजा करते हैं और जगह जगह दुर्गा के पांडाल लगाए जाते हैं, कीर्तन होते हैं और जागरण किए जाते हैं। लठमार होली, तो उत्तर प्रदेश की लठमार होली पूरे भारत में प्रसिद्ध है। इसे बरसाना गांव में खेला जाता है। इस दिन नंद गांव के युवक बरसाना गांव में आते हैं और बरसाना की लड़कियां इनके पीछे लठ लेकर होली खेलती हैं। होली के दिन यह नज़ारा देखते ही बनता है। कहीं कहीं तो दस दिन तक लठमार होली मनाई जाती है। मकर संक्रांति, तो हर साल चौदह जनवरी को नया साल शुरू होते ही मकर संक्रांति मनाई जाती है। उत्तर प्रदेश में इस दिन पतंग उड़ाई जाती हैं, लोग पकवान बनाते हैं। इस दिन राम दाने के लड्डू और तिल के लड्डू के साथ साथ कई तरह की मिठाइयाँ बनती हैं। इस दिन भगवान सूर्य की पूजा करने का प्रचलन है। गंगा दशहरा, गंगा नदी के अवतरण दिवस को गंगा दशहरा मनाया जाता है। दस दिन चलने वाले इस उत्सव में गंगा नदी के घाट पर पूजा अर्चना की जाती है। इसे ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की दशमी को मनाया जाता है। इस दिन गंगा नदी में स्नान करने से सारी मनोकामना पूरी होती है। जन्माष्टमी, भगवान कृष्ण के जन्म स्थान जन्मदिन को मथुरा, वृंदावन, बरसाना सहित पूरे उत्तर प्रदेश में धूमधाम से मनाया जाता है। जन्माष्टमी जन्माष्टमी पर जगह जगह झांकियाँ निकलती हैं और बच्चे बाल कृष्ण का रूप लेते हैं और रामलीला की जाती है। दशहरा, यूपी में दशहरे को बड़े चाव से मनाते हैं। बड़े बड़े मैदानों में रावण का दहन किया जाता है और मेला लगता है। हरियाली तीज, हर वर्ष सावन माह में तीज का त्यौहार और बड़े उत्सव से धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन महिलाएं सज धज कर झूला झूलती हैं और घर पर मीठे पकवान बनते हैं। तीज के मौका मौके पर जगह जगह मेलों का आयोजन होता है। पतंग उड़ाने का प्रचलन भी इसी दिन है।
देव दिवाली, दिवाली के पंद्रह दिन बाद देव दिवाली मनाई जाती। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन काशी में गंगा नदी के घाट पर देवता अवतरण करते हैं। देव दिवाली पर घाट को दिए से सजाया जाता है और दीपदान किया जाता है। काशी के की देव दिवाली विश्व भर में प्रसिद्ध है। बात दिवाली करें तो भगवान राम के अयोध्या आने की खुशी में दिवाली बड़े धूमधाम से मनाई जाती है। अयोध्या में तो दिवाली देखने लायक होती है। धर्म और पर्व त्योहार, तो हिंदू में मकर संक्रांति चौदह जनवरी को, वसंत पंचमी, महाशिवरात्रि, गणेश चतुर्थी, होली, रामनवमी, वैसाखी, दशहरा, दीपावली, नाग पंचमी, रक्षाबंधन, कृष्ण जन्माष्टमी, नवरात्रि, भैया दूज, गोवर्धन पूजा, कार्तिक पूर्णिमा, तीज, करवा चौथ, अमावस्या, अनंत चतुर्थी, देवोत्थान एकादशी आदि होता है। मुस्लिम की अगर बात करें, रमजान, ईद उल जुहा, मुहर्रम, ईद उल फितर, बाराफाद, शबाए बारात आदि होता है। सिख धर्म में सिख में वैसाखी, गुरु नानक नानक जयंती, गुरु गोविंद सिंह जयंती, गुरु अर्जुन देव बलिदान दिवस आदि मनाया जाता है। ईसाई में गुड फ्राइडे, ईस्टर, क्रिसमस, नव वर्ष इत्यादि। और बौद्ध में बुद्ध पूर्णिमा, बुद्ध जयंती, जैन में महावीर जयंती मनाई जाती है। मेले और स्थान, कैलाश मेला ये आगरा में है और कैलाश एवं सिकंदरा में है। शाकंभरी देवी मेला ये सहारनपुर में है और बटेश्वर मेला, पशु मेला आगरा में होता है। गढ़मुक्तेश्वर गढ़मुक्तेश्वर मेला, गंगा मेला ये हापुड़ में। झूला मेला वृंदावन मथुरा में। चंद नवचंदी मेला मेरठ में। खिचड़ी मेला गोरखपुर में। लठमार होली बरसाना मथुरा में। सोरो मेला कासगंज में। देवासरी मेला बाराबंकी में। ददरी मेला पशु मेला बलिया में। रामायण मेला चित्रकूट में होता है। प्रमुख महोत्सव सुलहकुल सुलहकुल उत्सव ये आगरा में इसका स्थान है। विशेष हिंदू मुस्लिम एकता का प्रदर्शन है। ताज महोत्सव प्रत्येक वर्ष फरवरी में आगरा में इसका स्थान। मुगलकालीन संस्कृति व भारतीय ललित कलाओं का प्रदर्शन बिठूर गंगा महोत्सव ये कानपुर में प्रत्येक वर्ष कार्तिक मास में होता है। कंपिल उत्सव ये स्थान इसका फर्रुखाबाद में। विशेष जैन मंदिरों का आयोजन आयोजित किया जाता है। होलिका उत्सव ये मथुरा इसका स्थान होता है और इसकी कोई विशेषता नहीं। होलिका उत्सव, सैफई महोत्सव, सैफई इटावा प्रत्येक वर्ष जनवरी में। त्रिवेणी उत्सव ये प्रयागराज में। मिश्रित संस्कृति का प्रदर्शन। कन्नौज उत्सव ये कन्नौज में पर्यटन विभाग द्वारा होता है। रीति रिवाज तो उत्तर प्रदेश को भारतीय संस्कृति का एक प्रमुख केंद्र ही नहीं बल्कि उद्भव राज्य भी कहते हैं। और कहने को तो राज्य को हिंदू प्रधान जनसंख्या वाला राज्य कहा जाता है, किंतु यहाँ के मुस्लिम, सिख, बौद्ध तथा फारसी निवासियों, पारसी निवासियों ने एक मिश्रित मिश्रित संस्कृति अपनाई है। गंगा यमुना की संस्कृति पर राज्य के भगवान, महापुरुषों, संतों और फकीरों तथा अन्य विशिष्ट जनों के जन्मस्थली एवं कार्यक्षेत्र का स्पष्ट प्रभाव दृष्टिगोचर होता है। यही कारण है कि राज्य के निवासी पारस्परिक प्रेम एवं सौहार्द सौहार्द के वातावरण में भाईचारे की भावना से प्राय अनुप्राणित हैं और वे मात्र अपने धार्मिक एवं सामाजिक रीति रिवाजों में ही नहीं बल्कि अन्य मित्रगणों के रीति रिवाजों में भी सक्रियता से भाग लेते हैं। ये राज्य भगवान राम, भगवान कृष्ण, बुद्ध, सूरदास, तुलसीदास, कबीर, शेख सलीम चिश्ती, गुरु तेग बहादुर आदि का जन्म अथवा कर्म स्थल रहा है। यहाँ गंगा, यमुना, गोमती, सरयू जैसी पवित्र नदियाँ बहती हैं। यहाँ के ऐतिहासिक, धार्मिक तथा पुरातात्विक स्थलों में सभी धर्मों का समावेश दृष्टिगोचर होता है। उत्तर प्रदेश के किस ऐतिहासिक मेले में हिंदू और मुसलमान दोनों आते हैं? वो है नौचंदी का मेला। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव उत्तर प्रदेश में आयोजित किया जाता है। आगरा में बरसाना होली के साथ खेली जाती है तो ये डंडे। छठ पूजा में किस भगवान की पूजा की जाती है? जो उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार का एक बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार है, ये रवि और सूर्य। उत्तर प्रदेश लोक कला तो ब्रज क्षेत्र जिसे मथुरा, अलीगढ़, कासगंज, आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, तो चरकुला नृत्य, रास नृत्य, झूला नृत्य और रसिया नृत्य जिसे लोक नृत्य कहते हैं, चरकुला। अगला है पूर्वांचल। तो पूर्वांचल में आते हैं बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, श्रद्धा श्रद्धा सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, अमेठी और प्रतापगढ़, कौशाम्बी, प्रयागराज, भदोही, जौनपुर, वाराणसी, मिर्जापुर, चंदौली, सोनभद्र। तो इनमें एक करके बताते हैं। लोक कला तो बलरामपुर में घोड़वा नृत्य और सोहर लोकगीत ये सिद्धार्थनगर में है और जौनपुर में है चौरसिया नृत्य। ऐसे ही सोनभद्र में ठठिया नृत्य और मिर्जापुर में कर्मा नृत्य कर्मा नृत्य, चोलर नृत्य, सौरा नृत्य या ढोला नृत्य। मिर्जापुर में एक और है जिसको कहा जाता है कजरी लोकगीत कजरी लोकगीत। चित्रकूट में लठमार दीवारी नृत्य और हो गया। तो बस इसका बुंदेलखंड तो बुंदेलखंड में बांदा, महोबा, झांसी, जालौन। तो झांसी में ईसुरी फाग है और दूसरा नृत्य इसमें अगर बात करें तो ख्याल नृत्य, राहुला नृत्य, राई कार्तिक गीत नृत्य और घुरिया नृत्य, पाई डंडा नृत्य इत्यादि ये मनाए जाते हैं। नृत्य और स्थान इसकी विशेषता तो एक एक करके देखते हैं। तो ख्याल नृत्य ये बुंदेलखंड में मनाया जाता है, होता है मतलब कि, और विशेषता पुत्र जन्मोत्सव पर होता है। चरकुला नृत्य ब्रज क्षेत्र रथ के पहिए पर घड़ा रखकर नृत्य होता है। राहुला बुंदेलखंड इसका स्थान है और लोक कथनों कहावतों का मंचन होता है। पाई डंडा तो बुंदेलखंड बुंदेलखंड के अहिरों द्वारा होता है। राई नृत्य बुंदेलखंड इसकी विशेषता कुछ नहीं है। चौरसिया नृत्य जौनपुर में कहारों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। कर्मा मिर्जापुर व सोनभद्र में जनजातियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। धुरिया बुंदेलखंड में कुम्हारों लोग इस नृत्य को स्त्री वेश धारण करके करते हैं। लठमार दिवाली तो यह चित्रकूट स्थान इसका और दिवाली के अवसर पर होता है। चोलर नृत्य तो ये मिर्जापुर सोनभद्र के समीप होता है और अच्छी वर्षा व फसल हेतु किया जाता है। ठडिया नृत्य ये सोनभद्र में संतान की कामना पूरी होने पर किया जाता है। कटघोड़वा नृत्य पूर्वांचल मांगलिक अवसरों पर किया जाता है। झूला नृत्य, रास नृत्य ब्रज क्षेत्र में। प्रमुख लोक नृत्य इस प्रकार जैसे ख्याल नृत्य है। ख्याल नृत्य पुत्र जन्मोत्सव व बुंदेलखंड में किया जाता है। रास नृत्य रास नृत्य ब्रज में रासलीला के दौरान किया जाता है। झूला नृत्य झूला नृत्य ब्रज क्षेत्र का नृत्य है जिसका आयोजन श्रावण माह में किया जाता है। मयूर नृत्य मयूर नृत्य भी ब्रज क्षेत्र का है। इसमें नर्तक मोर के पंख से बने विशेष वस्त्र धारण करते हैं। घोड़ा नृत्य घोड़ा नृत्य बुंदेलखंड में बुंदेलखंड में मांगलिक अवसरों पर घोड़ों द्वारा करवाया जाता है। धुरिया नृत्य धुरिया नृत्य को बुंदेलखंड की प्रजाति कुम्हार स्त्री भेष धारण करके करते हैं। झोलिया नृत्य झोलिया नृत्य राजपूत जाति के लोगों द्वारा विवाह उत्सव पर किया जाता है। छपेली नृत्य छपेली नृत्य एक हाथ में रुमाल तथा दूसरे हाथ में दर्पण लेकर किया जाता है।
डेडिया नृत्य डेडिया नृत्य ये डेडिया नृत्य का प्रचलन दोआब क्षेत्र में है, जो प्रमुखता फतेहपुर जिले में प्रचलित है। इसमें सिर पर छिद्रयुक्त मिट्टी के बर्तन में दीपक रखकर किया जाता है। ढरकरी डरकरी नृत्य सोनभद्र की जनजातियों द्वारा यह डरकरी नृत्य का आयोजन किया जाता है। ठडिया नृत्य ये सोनभद्र व पड़ोसी जिलों में संतान की कामना पूरी होने पर ठडिया नृत्य किया जाता है। चोलर नृत्य ये मिर्जापुर और सोनभद्र आदि जिलों में चोलर नृत्य अच्छी वर्षा तथा अच्छी फसल की कामना पूर्ति हेतु किया जाता। पाई डंडा नृत्य पाई डंडा नृत्य गुजरात के दांडिया नृत्य के समान है, जो कि बुंदेलखंड के अहीरों द्वारा किया जाता है। कार्तिक नृत्य कार्तिक नृत्य बुंदेलखंड क्षेत्र में कार्तिक माह में नर्तकों द्वारा श्री कृष्ण तथा गोपियों का रूप धर कर किया जाता है। राई नृत्य तो राई नृत्य बुंदेलखंड की महिलाओं द्वारा किया जाता है। यह मयूर नृत्य भी कहा जाता है। दीप नृत्य बुंदेलखंड के अहीरों द्वारा अनेकानेक दीपकों को प्रचलित कर किसी घड़े, कलश अथवा थाल में रखकर प्रज्वलित दीपकों को सिर पर रखकर दीप नृत्य किया जाता है। धीवर नृत्य धीवर नृत्य अनेक शुभ अवसरों पर विशेषकर कहार जाति के लोग द्वारा आयोजित किया जाता है। सौरा नृत्य सौरा या सेरा नृत्य बुंदेलखंड की कृषक अपनी फसलों को काटते समय हर्ष प्रकट करते करने के उद्देश्य से करते हैं। कर्मा नृत्य कर्मा नृत्य कर्मा व शीला नृत्य सोनभद्र और मिर्जापुर के खरवार आदिवासी समूह द्वारा आयोजित किया जाता है। चरकुला नृत्य चरकुला नृत्य ब्रज क्षेत्रवासियों द्वारा किया जाता है। इस घड़ा नृत्य में बैलगाड़ी अथवा रथ के पहिए पर कई घड़े रखे जाते हैं, फिर उन्हें सिर पर रखकर नृत्य किया जाता है। कठगुड़वा नृत्य ये कठगुड़वा नृत्य जो है पूर्वांचल में मांगलिक अवसरों पर किया जाता है। जोगनी नृत्य जोगनी नृत्य विशेषकर रामनवमी के अवसर पर किया जाता है। ये नृत्य अवध में किया जाता है। धोबिया नृत्य धोबिया नृत्य पूर्वांचल में प्रचलित है। ये नृत्य धोबी समुदाय द्वारा किया जाता है। कजरी नृत्य ये कजरी नृत्य उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश राज्यों में लोकप्रिय यह नृत्य बरसात के मौसम में खेतों में खुशी और उत्साह के साथ नृत्य करने के लिए प्रसिद्ध है। नौटंकी नृत्य नौटंकी नृत्य उत्तर प्रदेश राज्य का लोक नृत्य है, जो अपने भावुक और हास्यापद हास्यास्पद दृश्यों के लिए प्रसिद्ध है। इस नृत्य को अक्सर एक नृत्य ड्रामा के रूप में दिखाया जाता है, जिसमें संगीत, गीत और नृत्य का उपयोग किया जाता है। रासलीला नृत्य रासलीला वह अभिनय था जहाँ भगवान भगवान कृष्ण ने वृंदावन वृंदावन क्षेत्र में कृष्ण कृष्णा नदी के तट पर गोपियों के साथ नृत्य किया था। यह कला विशेष रूप से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध है। कृष्ण के बचपन से लेकर किशोरावस्था तक की जीवन कथाओं को चित्रित करता है। उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य जैता है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य चरकुला, कर्मा, पांडव है और धुरिया लोक नृत्य बुंदेलखंड का है। उत्तर प्रदेश के ब्रजमंडल का संबंध किस लोक नृत्य चरकुला से? यह नृत्य की संस्कृति से संबंधित है तो ख्याल और बाज नखलऊ। लोक नृत्य राहुला का संबंध उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र से है? तो बुंदेलखंड क्षेत्र से। उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र का लोक नृत्य है तो रवाला नृत्य और वड़ैया नृत्य एवं राई नृत्य। उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य धोबिया, राई और सायरा है। कार्तिक एक लोक नृत्य बुंदेलखंड का है। किस लोक नृत्य का आयोजन बुंदेलखंड क्षेत्र में फसल कटाई के समय किया जाता है? सैरा। दिवाली के दौरान बुंदेलखंड के आहिर समुदाय द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? पाई डंडा। उत्तर प्रदेश में प्रमुख साहित्यकार एवं उनकी रचनाएं, तो इसको भी देखते हैं। तो दोस्तों सोचते हैं कि आज के लिए इतनी ही क्लास और फिर मिलते हैं अगली क्लास में। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में। आज के लिए इतना ही।